Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हो दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो दोस्तों yes, mission Sambhav chapter wise chart revision for IDT, इसके आपने पहले दो लेक्चर्स देख लिए होंगे जिसमें हमने इंट्रोडक्शन टू जीएसटी और कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई और साथ साथ में ओके वैल्यू ऑफ सप्लाई जो है उसका सेक्शन 15 कंप्लीट किया था। ये लेक्चर जो है ऑलरेडी मेरे YouTube channel think GST think Vishal sir पे मिल जाएगा, जिसका प्ले लिस्ट डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो यस, डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा क्योंकि सारी प्लेलिस्ट यानी अमेंडमेंट्स की, क्वेश्चन या डिस्कशन की प्लेलिस्ट, उसके बाद में यहाँ पे हमारे मिशन संभव की प्लेलिस्ट जो है ओके डिस्क्रिप्शन में दी है। अगर कोई स्टूडेंट या फर्स्ट टाइम ये लेक्चर देख रहा होगा तो मेरा लेक्चर नंबर जीरो वन जरूर देखिएगा। उस लेक्चर में ओके यहाँ पे <clears throat> या लेक्चर जीरो जीरो जरूर देखिएगा। उस लेक्चर में मैंने पूरा कंप्लीट बताया हुआ है कि आपको मिशन संभव के अपडेटेड चार्ट्स और बाकी सारा मटेरियल कहाँ से मिलेगा और किस तरह से आपको सब्सक्राइब करना है। सब्सक्रिप्शन के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ओके, तो आपको हमारे वेबसाइट पे सब्सक्राइब करना है, ओके, आपका लॉगिन क्रिएट करना है और मटेरियल कंटेंट में आपको वहाँ मिल जाएगा। और आपको Telegram लिंक जो आपके लॉगिन में दी गई है सब्सक्राइब करने के बाद वो जरूर ज्वाइन करना है क्योंकि आप मेरे साथ उसी Telegram लिंक से कनेक्ट हो गए। तो <clears throat> चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर नंबर जीरो थ्री। अब मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि मैंने ओके, कल जो है वैल्यू ऑफ सप्लाई जो ये चैप्टर रिकॉर्ड किया था, लेकिन प्रॉब्लम उसमें ये टेक्निकल प्रॉब्लम ये आ रहा है कि उसमें साउंड बहुत ब्रेक हो रहा है, ये टेक्निकल इशू आ रहा है, तो वो लेक्चर मुझे फिर से रिकॉर्ड करना पड़ेगा regarding to value of supply. इसलिए वो लेक्चर जैसे ही मुझे स्पेस मिल जाता है आज मैं रिकॉर्ड कर लूँगा। आज हम आज के सेशन में हम क्या ले लेते हैं, ओके, ये आज के सेशन में हम टाइम ऑफ सप्लाई जो है ये कवर कर लेते हैं। तो टाइम ऑफ सप्लाई जो है यहाँ पहले हम कवर करेंगे और उसके बाद में ओके मैं वैल्यू ऑफ सप्लाई जो है lecture zero three B value of supply बाद में प्रोवाइड करता हूँ। जैसे आज मुझे टाइम मिल जाता है मैं आपके लिए स्पेशली रिकॉर्ड कर लूँगा ओके और पूरा अच्छे से दूंगा। हाँ ठीक है, मेरी मेहनत डबल हो रही है पर दोस्तों ओके रिवीजन डेफिनेटली आपको हेल्प होगी। तब तक जो है आप, मैंने डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन डाल दी है तो वो क्वेश्चन डिस्कस कर सकते हो और टाइम ऑफ सप्लाई का क्वेश्चन वो मैं आज रात तक अपडेट कर दूंगा, वो भी आपने देख लेना है। दोस्तों वैसे तो मिशन संभव का जो शेड्यूल मैंने आपको दिया है वैसे ही चलेगा, लेकिन हो सकता है कि इधर एक दो दिन इधर उधर हो जाए, इसलिए शेड्यूल रोज ट्रैक रखना, जिसकी मैंने लिंक दी है, अगर आप लिंक सेव करके रखो तो आपको डेली बेसिस पे ट्रैक मिल जाएगा, क्योंकि हो सकता है उसमें एक दो दिन इधर उधर हो जाए ऐसी कुछ टेक्निकल रीज़न की वजह से, या कभी हो सकता है मेरा पर्सनल प्रॉब्लम भी हो, तो उसके वजह से अगर शेड्यूल थोड़ा बहुत चेंज होता है हो जाता है तो आप ट्रैक जरूर रखिएगा, क्योंकि ये मिशन संभव आपके लिए है, मैं हेल्प कर रहा हूँ इस बार अस्सी पार के लिए। तो चलिए दोस्तों आ, अभी स्टार्ट करते हैं हमारा topic time of supply. Time of supply का चार्ट जो है आपको यहाँ पे मिल गया होगा। हाँ, और एक बात बता दूं, वैल्यू ऑफ सप्लाई का चार्ट जो आपके लॉगिन में आया है उसको भी थोड़ा चेंज करना है, वहाँ कुछ अपडेशंस हुए हैं, तो आपके लॉगिन में जो वैल्यू ऑफ सप्लाई का चार्ट होगा ओके वो चार्ट में स्पेशली सेक्शन 15(5 में okay rule 31A value of supply में रूल 31A 31B जो ऐड हुआ, 31C जो ऐड हुआ है in value of supply chart, okay, तो वो वहाँ वो वाला पार्ट मैंने चेंज किया हुआ है। तो वो अपडेटेड चार्ट मैं कल शाम तक अपलोड कर दूंगा। तो वहाँ अगर आपको सेक्शन 15(5 में 31A, 31B और 31C ये तीनों सेक्शंस दिखते हैं, मतलब आपका चार्ट कंप्लीटली अपडेटेड चार्ट है, ये समझना। जो मैं कल उसको प्रॉपरली फिर से अपडेट करके यहाँ पे दे दूंगा, क्योंकि बेटा आज जो है ओके यहाँ पे आज पॉसिबल नहीं है थोड़ा उसको आपको अपडेट करना, तो मैं कल शाम तक उसको अपडेट करके दे दूंगा सेशन के पहले। तो थोड़ा वो आपको फिर से ले लेना है, तो आपको थोड़ी इनकन्वीनियंस हुई, पर बेटा हमारा आपका और मेरा ऑब्जेक्ट इस मिशन संभव का बस यही है कि हमें साथ में मिलकर 80 पार कोशिश पूरी करना है, ठीक है। तो बड़े बड़े देशों में छोटी छोटी बातें हो जाती है। चलिए तो दोस्तों अभी हम टाइम ऑफ सप्लाई इस चैप्टर में यहाँ पे आ, आज हम टाइम ऑफ सप्लाई लेंगे और इस चैप्टर में ये लेक्चर 03 है और इस चैप्टर में जो है यहाँ पे पहले हम कंप्लीट करेंगे सेक्शन 31 इनवॉइस की प्रोविजन 12 और 13। तो ये जो सेक्शन 12 और 13 है ये तो जनरल सेक्शन है टाइम ऑफ सप्लाई के। फिर हमें थोड़ा फाइनल लेवल पे जो एडवांस लेवल पे पढ़ना है वो section 14 continuous supply of goods और सर्विसेज और उसमें टीओएस कैसे फिक्स होता है। तो यहाँ जहाँ तक देखा जाए तो सेक्शन 14 और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज का ये जो टेबल है जिसमें टीओएस कैसे फिक्स होता है इसमें कोई भी इस बार चेंजेस नहीं है। तो मैं थोड़ा आपको पहले सेक्शन 12 और 13 जो है ओके यहाँ पे डिटेल में लेना चाहूँगा। तो सेक्शन 12 और 13 ओके यहाँ स्पेशली जो है ओके हम एक पहले एक पेज पे डिस्कस कर लेते हैं और फिर मैं आऊँगा सेक्शन 14 और ये जिसमें कोई भी चेंजेस नहीं है, तो जहां मेरी एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग आपको दे दी जाएगी। तो इस तरह से ये सेशन को हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो are you ready, yes और नो? तो चलिए शुरू करते हैं हमारा discussion on time of supply. हाँ, और आपको एक बात कहना चाहूँगा कि अगर आपको ये रिवीजन अच्छे लग रहे हैं जो मैं आपके लिए स्पेशली मेहनत कर रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि मेरा हर स्टूडेंट इस बार IDT में 80 पार हो और आपको इसका बेनिफिट हो रहा होगा, तो जो है आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। आपकी कमेंट्स मुझे मोटिवेट करते रहेगी। और वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ओके, अब जो मैंने आपको क्वेश्चनर का शेड्यूल दिया है तो डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चनर की प्लेलिस्ट दी है, वो प्लेलिस्ट से आपको क्वेश्चनर जिस दिन मैंने जो डेट को आपको कहा कि क्वेश्चनर को प्रैक्टिस करना है, मैंने सिलेक्टेड क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, तो वो सिलेक्टेड क्वेश्चंस का प्रैक्टिस आपको क्वेश्चन डिस्क्रिप्शन में चैप्टर वाइज मैं अपलोड कर रहा हूँ, वो उस चैप्टर्स लेने हैं और आपको कंप्लीट करना है। अगर इस तरह से हम दोनों साथ में प्लान और शेड्यूल बनाते रहे तो आपकी पढ़ाई अच्छी हो जाएगी और फिर से कहते हैं हम अच्छा स्कोर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा डिस्कशन।
चलो स्टार्ट करते हैं, चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जहाँ तक है yes, time of supply, time of supply के लिए तीन इवेंट बहुत ज़रूरी, और पहला इवेंट आपका टैक्स इनवॉइस, टैक्स इनवॉइस, दूसरा इवेंट आपका रिसिप्ट, रिसिप्ट, और सप्लाई ऑफ गुड्स होगा और सप्लाई ऑफ सर्विस होगा। सप्लाई ऑफ गुड्स होगा तो रिमूवल, रिमूवल, और जिसको हम लास्ट डेट भी कहते हैं, जिसको हम लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस भी कहते हैं, लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस। और सर्विस होगा तो वो सिचुएशन में कंप्लीशन, वो सिचुएशन में कंप्लीशन, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए यहाँ पे, अब देखो लाइव हो बेटा, रिकॉर्डेड नहीं है, लाइव हो, <laughs> ठीक है। तो टैक्स इनवॉइस जो है यहाँ पे, ये टैक्स इनवॉइस की अगर हम बात करें तो सप्लाई गुड्स के केस में टैक्स इनवॉइस कब इशू होता है, सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में और सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में, ये समझ लो। सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में आपका इनवॉइस इश्यू होता है और वो है अगर गुड्स में मूवमेंट है, अगर गुड्स में मूवमेंट है तो आपने इनवॉइस इशू करना चाहिए बिफोर और at the time of removal, at the time of removal for supply, removal for supply, ठीक है। तो अगर गुड्स में मूवमेंट है तो आप पहले भी दे सकते हो या at the time of removal for supply. अगर इन टैक्स इनवॉइस की प्रोविजन गुड्स में मूवमेंट नहीं है, अगर नो मूवमेंट है गुड्स में, तो आप इनवॉइस दे सकते हो at the time of delivery, before और at the time of delivery, at the time of delivery, okay, आप इनवॉइस दे सकते हो। ये तो हमने टैक्स इनवॉइस की प्रोविजन, अभी अब अभी तक हमने टीओएस नहीं स्टार्ट किया, ये जो प्रोविजन देखा हमने टैक्स इनवॉइस का देखा। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे सप्लाई ऑफ सर्विसेज से। सप्लाई ऑफ सर्विसेज से रिलेटेड अगर हम बात करें तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज से रिलेटेड ध्यान से सुनिएगा, इनवॉइस कब देना चाहिए, तो वो कहते हैं कि इनवॉइस जिस दिन आपकी सर्विस कंप्लीट हुई वहाँ से थर्टी डेज में, मतलब आप इनवॉइस पहले भी दे सकते हो, आप इनवॉइस पहले भी दे सकते हो, आप ड्यूरिंग भी दे सकते हो, बाद में दे सकते हो, विद इन थर्टी डेज, थर्टी डेज तक इनवॉइस दे देना चाहिए। और बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगा तो वो सिचुएशन में आप जो इनवॉइस फोर्टी फाइव डेज में दो। ओके, क्या आप थर्टी डेज के बाद इनवॉइस दे सकते हो? क्या थर्टी डेज के बाद इनवॉइस दे सकते हो, फिर उसको लेट फी लग जाती है। तो ये थी टैक्स इनवॉइस की प्रोविजन।
दूसरा, रिसिप्ट जो है दो टाइप की होती है। अब हमने टैक्स इनवॉइस के बारे में देख लिया, रिसिप्ट दो टाइप की होती है। ओके, अगर हम रिसिप्ट की बात करें तो आपको पैसा जो मिलता है, पैसा एक जो पैसा मिलता है वो आपको जब समझ लो यहाँ पे आ, ये समझ लो बैंक है और ये आपका कस्टमर है। ओके, एक पैसा मिलता है कि आपको चेक आ गया, कैश आ गई, चेक आ गया और फिर आपने बैंक में डिपॉजिट किया। तो ये जो है इसमें पहले बुक एंट्री हो जाती है, इसमें पहले बुक एंट्री हो जाती है क्योंकि चेक मिल गया, and thereafter credited to bank, credited to bank, ये सेकेंड इवेंट होता है। तो रिसिप्ट कब मानना, तो वो कहते हैं कि अगर आपकी बुक एंट्री पहले हो गई तो बुक एंट्री या credit to bank whichever is earlier. कभी कभी यहाँ पे ऐसा भी होता है कि समझ लो बैंक है कि आपका ऑनलाइन पेमेंट चले गया, बैंक में पहले आ गया, आपके बैंक में पहले आ गया और बाद में आपने बुक एंट्री की, बाद में आपके ऑनलाइन पेमेंट के केस में बाद में आपने बुक एंट्री की, तो ऐसे सिचुएशन में बैंक में पहले आ गया, book entry bank whichever is earlier, मतलब क्या, बुक एंट्री और okay bank whichever is earlier. इस तरह से रिसिप्ट की ये फैक्टर्स आपको ध्यान रखना है। चलो इसके बेसिस पे हम अब टीओएस फिक्स करेंगे। तो सबसे पहले हमें समझ लेना है इनवॉइस। इनवॉइस अगर गुड्स का है, अगर आपका यहाँ पे एसओजी चार्ट में लिख देना सप्लाई ऑफ गुड्स होगा, सप्लाई ऑफ गुड्स होगा तो आपका इनवॉइस रिमूवल फॉर सप्लाई अगर मूवमेंट होगी, या डिलीवरी और मेकिंग अवेलेबल अगर मूवमेंट नहीं होगी। तो ऑन और बिफोर, मतलब बिफोर और एट द टाइम आपने इनवॉइस दे देना चाहिए। उसके बाद में invoice by the supplier of the service, service के केस में थर्टी डेज में और मैक्सिमम फोर्टी फाइव डेज में इनवॉइस चले जाना चाहिए। चलो सर, इससे ज़्यादा कुछ पढ़ना है नहीं, ये चैप्टर में इस, इतना ठीक है, दैट्स ऑल, ठीक है। उसके बाद में एसोसिएट एंटरप्राइजेस बाद में देखेंगे, टाइम ऑफ सप्लाई पढ़ते हैं। ये चैप्टर को ज़्यादा रेगुलर बुक से टाइम मत देना, इतना पढ़ लो और फटाफट क्वेश्चन है ये टेबल सामने रखो और क्वेश्चन यार सॉल्व करो। तो अब time of supply of goods और time of supply of service, मतलब आप पेमेंट कब करोगे, ध्यान रहे। ओके, मैं आपको ये कह देता हूँ कि आप पेमेंट करोगे तो यहाँ पे नॉर्मली नॉर्मली लाइबिलिटी सप्लायर पे आती है, मतलब गवर्नमेंट को टैक्स कब दिया जाएगा जीएसटीएन पोर्टल पे, तो नॉर्मली लाइबिलिटी सप्लायर की आती है अंडर फॉरवर्ड चार्ज। पर कुछ केस में अगर आपको याद होगा तो आरसीएम लगता है और आरसीएम में आरसीएम लगता है और वो केस में रिवर्स चार्ज में लाइबिलिटी आती है। तो ऐसे केस में time of supply forward charge में क्या होगा और time of supply reverse charge में क्या होगा, ये आपको जानना जरूरी है। तो पहले सबसे पहले देखते हैं फॉरवर्ड चार्ज में। फॉरवर्ड चार्ज में यहाँ पे ओके देखो क्या।
Earlier of, okay, forward charge है और सप्लायर ऑफ गुड्स है, तो earlier of date of issue of invoice या last date of issue of invoice. हाँ, मतलब आपका गुड्स के केस में इनवॉइस या लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस, और last date of invoice equals to वहां लिख सकते हो that is date of date of removal for supply, date of removal for supply. Okay, मतलब क्या कि वो इनवॉइस बेसिस पे फिक्स होगा। अगर इनवॉइस आपने लेट दिया तो फिर लास्ट डेट यानी date of removal for supply होगा। अगर नोटिफिकेशन 66 बाय 2017 पढ़ते हो तो TOS of goods is not on the date of receipt और advance from the supplier. Okay, तो रिसिप्ट और एडवांस पे टीओएस नहीं आएगा अदर देन कंपोजिशन डीलर। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो इस बार की अमेंडमेंट है, supplier of specified actionable claim. Amendment में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, पर आपको यहाँ पे अमेंडमेंट लेक्चर्स जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, तो मैं फिर से कह रहा हूँ अमेंडमेंट लेक्चर्स जरूर देखिएगा। अगर लिंक नहीं मिलती है डिस्क्रिप्शन में तो मैं अपडेट कर दूंगा, मैं अपडेट कर दूंगा ओके डिस्क्रिप्शन में, पर वो जरूर देखिएगा और जितना जल्दी हो सके प्रायोरिटी पे देख लो। ओके, आज के लेक्चर के बाद मैं अपडेट कर दूंगा। डन। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो supplier of specified actionable claim होगा, तो वो केस में अब स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम कहाँ से आ गया बेटा, बताता हूँ। गुड्स की डेफिनेशन कहती है कि भाई गुड्स इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम। अगर आपके एक्शनेबल क्लेम्स हो गए तो वो गुड्स के डेफिनेशन में आते हैं। फिर शेड्यूल थ्री कहता है, शेड्यूल थ्री कहता है कि एक्शनेबल क्लेम पे जीएसटी नहीं आएगा। Schedule three okay, not treated as supply, not treated as supply. और नॉट ट्रीटेड एज सप्लाई में क्या, तो इसमें आएगा schedule three, sorry actionable claim, actionable claim supply नहीं बोला जाएगा। अगर आपको याद होगा तो, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ फटाफट, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक्शनेबल क्लेम सप्लाई नहीं बोला जाएगा। पर उसमें अभी एक अमेंडमेंट हुई और वो कहा other than, other than specified actionable claim, specified actionable claim एक नया वर्ड लाया गया, ये मैंने अमेंडमेंट में भी लिया हुआ है, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स, ओके, एक ये नया वर्ड लाया गया, ओके, और ये स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम जो है ओके उस पर जीएसटी आएगा। अब स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम की डेफिनेशन देखी जो हमने कल देखा, इसमें जो है स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम में क्या क्या आता है, अगर आपको याद होगा तो lottery, betting, gambling, casino, horse racing, और एक इन्होंने casino, horse racing and online money gaming, online money gaming. तो इन्होंने जो है यहाँ पे कैसीनो, ओके, Horse racing and online money gaming बढ़ा दिया है और इन छह का नाम दे दिया गया है स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम। और ये छह सभी गुड्स है, ये छह सभी गुड्स है। तो ऐसे सिचुएशन में अब वो क्या कहते हैं देखो, नोटिफिकेशन 66 बाय 2017 स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम को प्रोटेक्ट नहीं करेगा। मतलब क्या? मतलब अगर आपको वहां लिखना है तो आप लिख सकते हो कि स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम होगा तो वो केस में रिसिप्ट बेसिस पे टीओएस आएगा, यानी ये स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम होगा तो यहाँ पे टीओएस, यहाँ पे TOS is earlier of, earlier of one date of issue of invoice, date of invoice, two last date of invoice, last date of invoice, और थ्री, ओके थ्री जो है लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस, और थ्री अगर हम बात करें तो date of receipt whichever is earlier, date of receipt मतलब जो यहाँ पे अगर स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम है तो नोटिफिकेशन 66 बाय 2017 नहीं लगेगा और रिसिप्ट बेसिस पे भी जीएसटी आएगा। तो इस पे सवाल आने के पूरे चांसेस है, ठीक है। तो अमेंडमेंट्स देख लेना और मैंने आपको पढ़ा दिया है, ये सबको समझ में आया होगा तो फटाफट वन टाइप कीजिएगा, सबको समझ में आया होगा तो फटाफट वन टाइप कीजिएगा, ओके, और लाइक ठोकिएगा। तो ऐसे सिचुएशन में ओके यहाँ पे ये अमेंडमेंट हुई है, ओके टाइम ऑफ सप्लाई में अगर गुड्स होगा तो एक बार फिर से मैं रिवाइज कर दूं, सारे गुड्स के लिए इनवॉइस या लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस ही लिया जाएगा, that is date of removal, उसी दिन टीओएस आएगा, टाइम ऑफ सप्लाई आएगा, आपकी लाइबिलिटी उस मंथ में आएगी। लेकिन स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स हो गए, यानी छह एक्शनेबल क्लेम, तो फिर तीनों में से विच एवर इज अर्लियर, कौन से तीनों में से whichever is earlier, date of invoice, last date of invoice या date of receipt whichever is earlier. Notification 66 by 2017 specified actionable claim को अप्लीकेबल नहीं है दोस्तों। चलिए ये हमने देख लिया स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम। तो फॉरवर्ड चार्ज में गुड्स का तो हमने देख लिया, अब सर्विस का देख लेते हैं। सर्विस में क्या लिखा है उन्होंने, सर्विस में थोड़ा आपने अप्रोच बदल देना, वहां invoice issued within time, within time मतलब 30 डेज और 45 डेज। अगर यहाँ पे आपको थोड़ा ब्रेक ब्रेक लगा के चलना है, अगर इनवॉइस विद इन टाइम है तो फिर इनवॉइस और रिसिप्ट विचेवर इज अर्लियर. हाँ, अब रिसिप्ट की दो डेट हो सकती है, तो आपको प्रॉब्लम में तीन डेट आ सकती है, डेट ऑफ इनवॉइस, रिसिप्ट की date book entry, book entry या बैंक। तो आपको तीनों में से विच एवर इज अर्लियर, क्योंकि इनवॉइस और रिसिप्ट की दो डेट, तो इन तीनों में से विच एवर इज अर्लियर आपको लेना है, ये समझा। उसके बाद में invoice not issued within time, अगर इनवॉइस विद इन टाइम नहीं है, ओके, मतलब 30 डेज और 45 डेज में इनवॉइस नहीं दिया गया तो गवर्नमेंट नहीं रुकने वाली। गवर्नमेंट कहती है देख भाई, ओके, वैसे तो हमारा टीओएस इनवॉइस और रिसिप्ट विच इज अर्लियर, लेकिन इनवॉइस अगर तू 30 डेज में या 45 डेज में नहीं देता है तो हम रुकने वाले नहीं है। फिर date of completion of service या रिसिप्ट विच एवर इज अर्लियर, फिर जो कंप्लीशन की डेट है या रिसिप्ट विच इज अर्लियर लिया जाएगा, ओके। और यहाँ पे <clears throat> If TOS cannot be determined in A or B, the date of receipt recipient shows the receipt of service in his books of account. हाँ, ये वाला पार्ट मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। ओके, तो यहाँ date of date when recipient shows the service in his books of account. अब बहुत सी बार क्या हो जाता है, ये एग्जाम्पल मैं आपको लूँगा, एग्जाम्पल लो जय, जय सर। तो जय सर जो है यहाँ पे वी स्मार्ट को सर्विस दे रहे हैं, वी स्मार्ट को सर्विस दे रहे हैं, ओके, और यहाँ पे जय सर सर्विस दे रहे हैं, ठीक है। तो वो जो है बिलिंग वी स्मार्ट पे करते हैं और वी स्मार्ट आपको क्लासेस दे रहे हैं। अब जय सर के अकाउंट से अगर आप देखा जाए, समझ लो उनका कोई बैच फेब में चालू हुआ, ध्यान से सुनना, उनका कोई बैच फेब में चालू हुआ है, तो अब जय सर क्या कह रहे हैं कि सर ओके, जो बैच फेब में चालू हो रहा है उसका पेमेंट मुझे आप ईयर होने के बाद करना, मार्च के बाद करना। क्यों? क्योंकि अगर ये साल मैंने उसका पेमेंट कर दिया, समझ लो उसका पेमेंट हो रहा है फाइव लाख रुपीज, और ये साल मैंने पेमेंट कर दिया तो जय सर का उतना रेवेन्यू बढ़ जाएगा, इनकम बढ़ जाएगा, और वो इस बार इनकम नहीं बताना चाहते। मैंने कहा नहीं जय, एक काम कर, तू पेमेंट ले ले, क्योंकि मुझे एक्सपेंसेस बताना है, मुझे यही साल पेमेंट करना है, क्योंकि मुझे एक्सपेंसेस बताना है, मैं एक्सपेंसेस बताऊंगा तो मेरा प्रॉफिट कम होगा। तो अब ऐसे केस में सप्लायर ऑफ द सर्विस कौन हुआ? जय सर। और रिसिपिएंट कौन हुआ? मैं, वी स्मार्ट एकेडमी, रिसिपिएंट हुआ मैं। अब देखो सप्लायर ऑफ सर्विस जो है जय सर हुए। अब जय सर ने यहाँ पे ओके मुझे ना इनवॉइस दिया, हाँ ना, देखो मुझे इनवॉइस दिया क्या? नहीं, इनवॉइस नहीं दिया। क्या यहाँ पे अब सुनिए, जय सर ने यहाँ पे कोई पेमेंट लिया क्या? नहीं, जय सर का रिसिप्ट भी नहीं हुआ। ओके, जय सर की सर्विस कंप्लीट हुई क्या? सर्विस भी कंप्लीट नहीं हुई। क्यों नहीं हुई सर्विस कंप्लीट? क्यों? क्योंकि बैच तीन महीने का है, फरवरी मार्च अप्रैल, तो सर्विस भी कंप्लीट नहीं हुई। पर मैंने सर जय सर को कहा सर प्रोपोर्शनेट लो ले लो, उन्होंने कहा नहीं। अब फिर क्या हुआ, अब लॉ क्या कहता है देखो, पर मैंने क्या कर दिया, प्रोपोर्शनेट फिफ्टी परसेंट जितना बैच हुआ उतना मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोविजन कर दिया, मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोविजन प्रोविजन कर दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को डेबिट किया और पेबल निकाल लिया, और प्रोविजन मैंने टू पॉइंट फाइव लैक्स कर दिया, बैच का पेमेंट था फाइव लैक्स, टू पॉइंट फाइव लैक्स पेमेंट कर दिया, और इसकी एंट्री जय सर ने कुछ किया ही नहीं, ना इनवॉइस दिया, ना रिसिप्ट दिया, ना कंप्लीशन है। क्योंकि अगर तीनों में से कुछ हो जाए तो टीओएस फिक्स हो जाता है, इनवॉइस दिया तो date of issue of invoice, receipt हो गया तो रिसिप्ट, या कंप्लीशन हो गया तो कंप्लीशन। तो क्लॉज ए और बी में तीनों में से कुछ तो होना चाहिए, कुछ भी नहीं हुआ। अब गवर्नमेंट क्या कहती है, अगर सप्लायर ने तीनों में से कुछ भी नहीं किया होगा पर उसके रिसिपिएंट ने shows the receipt, shows the receipt of the service, receipt of the service in his books of account, मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट में मैंने उसकी सर्विस रिसीव बता दिया, पार्टली बता दिया भाई, पार्टली सर्विस हुई प्रोपोर्शनेट बेसिस पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से बता दिया। तो ऐसे केस में अगर जय सर ने कुछ भी नहीं बताया होगा पर उसके रिसिपिएंट ने बता दिया होगा तो जय सर का टीओएस आ जाएगा। तो जय सर का टीओएस जिस दिन रिसिपिएंट ने बताया अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में, समझ लो मैंने थर्टी फर्स्ट मार्च को एंट्री पास कर दी प्रोविजन की, तो उस दिन सप्लायर का टीओएस आ जाएगा। तो यस, बी कॉन्शियस, सप्लायर को भी कॉन्शियस रहना पड़ेगा कि उसके रिसिपिएंट ने एंट्री ना की हो। तो ऐसे केस में गवर्नमेंट छोड़ेगी नहीं, गवर्नमेंट कहती है कि ए और बी नहीं डिटरमाइन हुआ लेकिन रिसिपिएंट ने सर्विस शो कर दी तो सप्लायर का टीओएस आ जाएगा। समझा होगा तो फटाफट टू टाइप करो और ठोको लाइक।
ओके, तो ये देखा हमने जहां तक है supply of service, okay, goods के केस में और सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में। ये तो था बेटा फॉरवर्ड चार्ज। इसके बाद में बात करते हैं रिवर्स चार्ज या आपका इनवर्ड सप्लाई, जो रिवर्स चार्ज ऑन करना, on inward supply. Reverse charge के केस में अगर आपकी लायबिलिटी आती है तो यहाँ क्या होगा? रिवर्स चार्ज के केस में ध्यान से समझ लो, अगर आपकी लायबिलिटी आती है रिवर्स चार्ज के केस में, ध्यान से सुनो, तो TOS is on date of receipt of goods. हाँ, रिवर्स चार्ज के केस में देखना, TOS is on date of receipt of goods या डेट ऑफ पेमेंट या thirty first day from suppliers invoice, thirty first day from suppliers invoice, whichever is earlier. अब थोड़ा ये पॉइंट को समझ लो। और पेमेंट की दो डेट्स, पेमेंट की दो dates, debited to books of account मतलब बुक एंट्री, ये लर्न करके जाना, ये इंस्टीट्यूट का फेवरेट एरिया है, आइदर गुड्स का रिवर्स चार्ज या सर्विस का रिवर्स चार्ज, वो पूछते हैं, इंपॉर्टेंट है, गुड्स या सर्विस का, या बैंक डेबिट, क्योंकि बैंक डेबिट। अब समझ लो, शायद आपको याद आएगा नहीं आएगा, पर मैं बता देता हूँ। गुड्स के केस में रिवर्स चार्ज कहाँ आता है? गुड्स के केस में रिवर्स चार्ज आता है सेक्शन नाइन थ्री में, कैशू नट्स, अगर सप्लायर एग्रीकल्चरिस्ट है, सप्लायर एग्रीकल्चरिस्ट है, और दूसरा मैं आपको ये कह दूं, सप्लायर एग्रीकल्चरिस्ट है और रिसिपिएंट जो है, रिसिपिएंट यहाँ पे रजिस्टर्ड पर्सन है, तो और कैशू नट्स हो गए, तो इसका टैक्स यहाँ पे आरसीएम में गुड्स खरीदा, आरसीएम में रिसिपिएंट को देना पड़ता है। या फिर नाइन फोर के रिवर्स चार्ज में सीमेंट खरीदा, कैपिटल गुड्स खरीदा, what your from unregistered person, तो गुड्स का रिवर्स चार्ज आता है। कुछ याद आ रहा है आपको? ओके, कुछ याद आ रहा है आपको? चलो, तो ऐसे सिचुएशन में गुड्स का अगर रिवर्स चार्ज होगा, ध्यान से सुनिएगा, गुड्स का अगर रिवर्स चार्ज होगा तो वो सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो रिवर्स चार्ज में रिसिपिएंट कब पे करेगा टैक्स गवर्नमेंट को, उसका टीओएस कब आएगा? Date of receipt of the goods, जिस दिन गुड्स रिसीव हुआ, जिस दिन कैश्यू नट्स रिसीव हुआ। सेकंड डेट ऑफ पेमेंट, मतलब बुक एंट्री या बैंक डेबिट हुआ, या thirty first day from suppliers invoice, मतलब सप्लायर ने जिस दिन इनवॉइस दिया वहां से thirty first day, whichever is earlier. तो प्रॉब्लम सॉल्व करते हुए बिल्कुल लर्न करके चले जाओ, ये चार डेट लिखनी और जो अर्लियर आया वो टीओएस, क्या लिखना, लर्न करो। Date of receipt of goods, date of payment में बुक एंट्री या डेबिट टू बैंक्स, या और जिस दिन सप्लायर का इनवॉइस है वहां से thirty first day, whichever is earlier. Okay, इन चारों में से जो भी अर्लियर होगा, ओके, यहाँ पे।
ओके, चारों में से विच इज अर्लियर होगा तो वो यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए आपका, अ, टीओएस माना जाएगा। Now next note, if A, B and C is not possible then date of entry in the books of account, okay, date of entry in the books of account वो लिया जाएगा। मतलब समझ लो कि यहाँ पे रिसिपिएंट ने जिस दिन प्रोविजन कर दिया, provisions in the books of account, in the books of account, हाँ ये पॉइंट समझ लो, प्रोविजन यानी क्या मतलब, समझ लो गुड्स रिसीव नहीं हुआ, हमने पेमेंट भी नहीं किया और सप्लायर ने इनवॉइस भी नहीं दिया, पर थर्टी फर्स्ट मार्च को हमने प्रोविजन कर दिया क्योंकि एग्रीमेंट था। ओके, थर्टी फर्स्ट मार्च को प्रोविजन कर दिया, तो अगर आपने बुक्स में उसकी लायबिलिटी की प्रोविजन कर दी होगी तो वो फिर डेट ऑफ टीओएस माना जाएगा। ठीक है, ये तो रिवर्स चार्ज में टीओएस था। उसके बाद में रिवर्स चार्ज में सर्विस है, समझ लो आपने जीटीए सर्विस ली, लॉयर की सर्विस ली, सुनिए आपने जीटीए सर्विस ली, लॉयर की सर्विस ली, या आपने स्पॉन्सरशिप सर्विस ली, ओके, जो भी रिवर्स चार्ज में सर्विस होगी, तो यहाँ पे date of payment, date of payment की दो डेट्स, कौन सा, बुक एंट्री, जिस दिन बुक में एंट्री करोगे, या debit to bank, debit to bank, okay, date of payment और sixty one day from suppliers invoice. हाँ, सर्विस के केस में सिक्सटी वन डे लेना है आपको from suppliers invoice, whichever is earlier. Okay, दोनों में से विच एवर इज अर्लियर होगा वो आपको यहाँ पे कंसीडर करना है। अब थोड़ा दोस्तों यहाँ पे ध्यान देना, ओके, यहाँ पे आपको केयरफुली ध्यान देना है, और वो क्या ध्यान देना है, ध्यान से सुनिए कि यहाँ पे हाँ सर्विस के केस में, जैसे गुड्स के केस में date of receipt of goods दिया है, सर्विस के केस में date of receipt of service वगैरह नहीं दिया, यहाँ दो ही है, डेट ऑफ पेमेंट, पेमेंट की दो डेट्स, या sixty one day from supplier invoice whichever is earlier, इसमें से लेना है। और अगर ए और बी पॉसिबल नहीं है तो जिस दिन आपने बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोविजन कर दिया, ओके, समझ लो आपने पेमेंट नहीं किया होगा जीटीए का, आपने ओके जीटीए का इनवॉइस भी नहीं आया होगा, ओके, और आपको इनवॉइस भी नहीं आया होगा, तो वो सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए, ओके आई रिपीट, वो सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए तो जिस दिन बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोविजन किया वो डेट आपने ले लेना है। तो चलिए ये प्रोविजन वाला तो ओके, यहाँ पे जो जिस दिन बुक्स ऑफ अकाउंट में प्रोविजन किया अगर कोई एंट्री नहीं होती है तो ठीक है, अदरवाइज आपको लर्न कर लेना है ये चार डेट्स। गुड्स का होगा तो चार डेट और उसमें थर्टी फर्स्ट डे लेना है, और सर्विस का होगा तो सिक्सटी वन डे लेना है। ठीक है, चलिए तो ये हुआ यहाँ पे जहाँ तक देखा जाए आरसीएम, ओके आरसीएम में गुड्स का और सर्विस का टीओएस कैसे फिक्स होगा। Now payment up to rupees one thousand in excess of invoice. अब ये समझ लो payment up to rupees one thousand in excess of invoice यानी क्या, समझ लो वोडाफोन आइडिया।
वोडाफोन आइडिया, और मैं ठीक है यहाँ पे VISHAL BHATTAD, वोडाफोन आइडिया ने मुझे इनवॉइस भेजा मेरे बिल का, और इनवॉइस भेजा जिसकी वैल्यू 1453 थी, और उसके ऊपर जीएसटी लगा के what ever GST, GST at the rate 18% लगा के इनवॉइस दे दिया। 1453 इंटू 18%, तो यहाँ पे 261 रुपीज़ मुझे यहाँ पे जीएसटी लगाया, तो 1453 प्लस 261 यहाँ, तो वो 1717 का बिल मुझे दे दिया। ठीक है, अब क्या हुआ, इनवॉइस मुझे दिया गया, मैंने वोडाफोन आइडिया को यहाँ पे लमसम पेमेंट कर दिया, और मैंने पेमेंट कर दिया two thousand rupees, rupees two thousand का मैंने पेमेंट कर दिया लमसम। अब वोडाफोन आइडिया ने तो 2000 मांगा ही नहीं था, उन्होंने मांगा था 1717, ठीक है, और मैंने लमसम 2000 रुपीज़ का पेमेंट कर दिया। ओके, 2000 रुपीज़ का मैंने यहाँ पे पेमेंट कर दिया। अब वोडाफोन आइडिया के बुक में अगर माइनस टू थाउजेंड करो तो 283 रुपीज़ एडवांस आ गए। अब वो अपने बुक्स में क्या बताएगा कि भाई एक्स्ट्रा मिला, एक्स्ट्रा मिला मतलब एडवांस मिला। वोडाफोन आइडिया क्या करेगा, जब उसका सेकंड इनवॉइस इशू करेगा, जब उसका सेकंड इनवॉइस इशू करेगा तो सेकंड इनवॉइस में मैं ये एडजस्ट करके दे देगा कि ठीक है, बड़ा कंपनी ऐसा करती है कि भाई ठीक है एक्स्ट्रा आया कोई बात नहीं, सेकंड इनवॉइस में एडजस्ट हो जाएगा। अब प्रॉब्लम क्या है, स्पेशली सर्विस के केस में, आई रिपीट, स्पेशली सर्विस के केस में प्रॉब्लम क्या है, सर्विस के केस में ये प्रॉब्लम है बेटा यहाँ पे कि अगर आपको एडवांस मिलता है तो एडवांस पे टीओएस आ जाता है, तो ये 283 रुपीस पे टीओएस आ जाएगा, फिर वो बाद में एडजस्ट भी होगा। ये कैलकुलेशन करने में सप्लायर को दिक्कत जाती है, इसलिए, और स्पेशली सर्विस में एडवांस बेसिस पे तो आता है। तो ऐसे केस में यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक एक रियायत दी सप्लायर को। अगर किसी को ऐसा एडवांस आया, सुनना, अगर किसी को ऐसा एडवांस आया जो इन एक्सेस ऑफ इनवॉइस है, मांगा नहीं गया, मांगा नहीं गया, इनवॉइस हमने दिया था, सामने वाले ने हमें एक्स्ट्रा दे दिया, उस टाइप का एडवांस है, इन एक्सेस ऑफ इनवॉइस है, और वो अप टू 1000 होगा, वो अप टू कितना 1000 होगा, यानी 1000 या 1000 के नीचे होगा, यहाँ 283 है, तो उसका टीओएस एडवांस पे ना क्रिएट करते हुए उसका जीएसटी जब सेकंड इनवॉइस में एडजस्ट होगा तो तब भी टीओएस क्रिएट किया तो भी चलेगा। मतलब एडवांस मिला तब न क्रिएट करते हुए जब उसका ओके सेकंड इनवॉइस में एडजस्ट होगा, ओके एडजस्टमेंट के टाइम तुमने उसका जीएसटी दिया तो भी चलेगा, पर यह अमाउंट 1000 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर यह अमाउंट 1000 से ज्यादा होगी, अगर ये अमाउंट 1000 से ज्यादा होगी तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो फिर एडवांस पे क्रिएट करना, समझ लो ये 2830 होता, 2830 एक्स्ट्रा होता तो फिर एडवांस पे ही आता, सिर्फ अप टू 1000 पर invoice, I repeat up to 1000 पर इनवॉइस उन्होंने ये बेनिफिट दिया हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में बेटा यहाँ पे समझ लो, ऐसे सिचुएशन में चलो यहाँ पे समझ लो <clears throat> वो क्या कहते हैं, देखो TOS at the option of supplier, अगर सप्लायर चाहे तो वो जो अप टू 1000 मिला, date of issue of next invoice in which payment is adjusted, उसमें भी अगर एडजस्ट किया तो भी चलेगा। ये तो था रिगार्डिंग टू अगर एक्सेस अमाउंट मिला अप टू 1000 तो उसके लिए हम टीओएस कैसे फिक्स करेंगे। फिर बात करते हैं बेटा वाउचर्स की। वाउचर्स ओके, मतलब वो वाउचर्स जिसके अगेंस्ट में गुड्स और सर्विस देने का वादा किया हो, मतलब ऐसे वाउचर्स जो कैश डिस्काउंट नहीं है, वाउचर्स जिसमें ओके सप्लाई ऑफ गुड्स या सप्लाई ऑफ सर्विस देने का देने का वादा किया हो, वादा किया हो, मतलब आपको लॉन्च के वाउचर मिल गए, आपको ओके स्पोर्ट्स कहीं पे क्लब के वाउचर मिल गए जिसमें सर्विस देने का वादा किया हो, फूड के वाउचर मिल गए, फूड देने का वादा किया हो, ओके शॉपर स्टॉप वाले ने कोई गुड्स के वाउचर दे दिए, ऐसे वाउचर जहां गुड्स और सर्विस देने का एग्री किया हो और वो वाउचर्स अगर इश्यू होते हैं तो उस पर भी जीएसटी आता है, वो वाउचर्स अगर इश्यू होते हैं तो उस पर भी जीएसटी आता है। तो अब लॉ क्या कहता है, लॉ ये कहता है कि अगर वाउचर में सप्लाई इज आइडेंटिफाइबल, अगर जो वाउचर दिया गया उसमें सप्लाई क्लियरली आइडेंटिफाइबल है, समझ लो आप शॉपर स्टॉप में जा रहे हो और वो आपको एक वाउचर दे रहे हैं जिसमें आपको क्लियर कहा है कि आप शर्ट ले सकते हो अप टू 1000, शर्ट ले सकते हो ओनली अप टू 1000, ओके, या फूड वाउचर होगा तो ये फूड पिज्जा आप ले सकते हो। तो अगर वो वाउचर क्लियरली आइडेंटिफाइबल है कि उसमें क्या मिलने वाला है तो उसका TOS date of issue of voucher पे आएगा। यानी शॉपर स्टॉप वाला जिस दिन आपको वाउचर देगा कि इसमें ये आपको वाउचर मिला, इसमें आपको स्पेसिफिक शर्ट मिलेगा, तो अगर वाउचर आइडेंटिफाइबल है तो आपका टीओएस जिस दिन शॉपर स्टॉप वाला वाउचर देगा उसी दिन आपका टीओएस आएगा। ओके, और ये वाउचर में जो गुड्स का वादा किया जा रहा है वो उसकी वैल्यू होती है एज पर रूल 32। ठीक है, तो इन सिंपल वर्ड अगर शर्ट का वादा किया गया तो शर्ट की जो वैल्यू रहेगी वो वैल्यू लिया जाएगा। शर्ट अप टू 1000 होगा तो वो वाउचर की वैल्यू 1000 ली जाएगी। आपको तो अभी टीओएस याद रखना है। टीओएस जो है date of issue of voucher वो लिया जाएगा। In other case, in other case मतलब voucher is not identifiable, okay, voucher identifiable नहीं है समझ लो। तो अगर वाउचर आइडेंटिफाइबल नहीं है तो date of redemption of voucher लिया जाएगा। I repeat, date of redemption of voucher यहाँ पे कंसीडर होगा। मतलब रिडम्पशन ऑफ वाउचर यानी क्या, समझ लो मैं आपको एक वाउचर दे रहा हूँ और मैं आपको कह रहा हूँ कि अप टू 1000 आप कुछ भी ले सकते हो मेरे शॉप से, आपने अच्छी खरीदी की, चलो ये वाउचर लो। ऐसा वाउचर जो कैश डिस्काउंट नहीं है, ऐसा वाउचर जिसमें मैंने गुड्स या सर्विस देने का वादा किया हो तो उस पर जीएसटी आता है। अब मैंने आपको वाउचर दिया और आपको कहा कि आप अप टू 1000 मेरे शॉप से कुछ भी ले सकते हो जो आइडेंटिफाइबल नहीं है, तो फिर उसका जीएसटी जिस दिन वाउचर दे रहा हूँ उस दिन नहीं आएगा, कि उसका जीएसटी जब कस्टमर उसको रिडीम करने आएगा, क्योंकि मैं कुछ भी देने का वादा कर रहा हूँ, तो जब वो रिडीम करने आएगा तो उस दिन उसका टीओएस आएगा। तो चलिए अगर वाउचर आइडेंटिफाइबल है तो date of issue of voucher होगा, और वाउचर नॉट आइडेंटिफाइबल है तो यहाँ पे date of redemption of voucher लिया जाएगा। तो ये था रिगार्डिंग टू वाउचर्स के केस में ओके टीओएस कैसे फिक्स होगा। उसके बाद में रेसिडुअल केसेस। अब रेसिडुअल केसेस में वो क्या कहते हैं देखो, section 12(5 and 13(5 TOS can not be determine in any of the above section. मतलब अगर ऊपर दिए गए सेक्शन में टीओएस नहीं फिक्स हो रहा है, मतलब ऐसा क्रॉनिकल टैक्स इवाइडर है, ओके भाई वो ना पूरा पूरा टैक्स इवाइडर है और वो जो है टैक्स छुपाता है, ना इनवॉइस इशू करता है, ना ओके रिमूवल बताता है, रिकॉर्ड ही मेंटेन नहीं करता है, या सर्विस का है कि कोई इनवॉइस नहीं, कोई कंप्लीशन नहीं, कोई यहाँ पे रिसिप्ट नहीं, ओके सब कच्चे में धंधा करता है, कच्चे मतलब ओके यहाँ पे ब्लैक धंधा करता है, और वो पकड़े गया, वो पकड़े गया तो उसका टीओएस कैसे निकालोगे, क्योंकि ऊपर दिए गए प्रोविजन से टीओएस फिक्स ही नहीं होता है। तो इन केस अगर वो पीरियोडिकल रिटर्न के प्रोविजन में आता है, मतलब उसने रिटर्न देना चाहिए, तो date on which such return is filed, मतलब okay sorry due date on which, ऐसा करो ड्यू डेट, ओके यहाँ करेक्शन कर लेना, due date on which return is to be filed, जिस दिन उसकी रिटर्न की ड्यू डेट आएगी ओके वो ड्यू डेट उसका टीओएस का डेट माना जाएगा। और इन अदर केसेस समझ लो रिटर्न की प्रोविजन में नहीं आता है तो date of payment of tax वो माना जाएगा। चलिए उसके बाद में interest, late fee, penalty for delay payment of tax, जैसे मैंने आपको पढ़ाया था डिले क्या पढ़ाया था, इंटरेस्ट दो टाइप के होते हैं ओके, इंटरेस्ट एक होता है लोन, एडवांसेस और डिपॉजिट का, और दूसरा होता है delay payment of consideration, delay payment of consideration का होता है, डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन का होता है। अगर लोन एडवांसेस और डिपॉजिट का होगा तो ये इंटरेस्ट है तो सर्विस, है तो सर्विस बट एग्जम्प्ट है, और अनलेस क्रेडिट कार्ड का होगा तो। तो सारे इंटरेस्ट, अगर आपको किस, आपने किसी को लोन दिया होगा उसका इंटरेस्ट मिला होगा, आपने एडवांसेस दिए होंगे उसका इंटरेस्ट मिला होगा, या आपने डिपॉजिट्स दिए होंगे और उसका इंटरेस्ट मिला होगा, तो वो इंटरेस्ट एग्जम्प्ट रहेगा, ठीक है। पर डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन होगा, डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन होगा तो ये बेटा वैल्यू में ऐड होता है। अगर आपको याद होगा तो सेक्शन 15(2)(d में ओके इंटरेस्ट, लेट फी और penalty for delay payment of consideration, तो वो वैल्यू में ऐड किया जाता है। देन अब ये डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन का टीओएस कब आएगा, वैल्यू में ऐड होगा, पर ओके इसकी जीएसटी लायबिलिटी कब आएगी, तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो इंस्टीट्यूट का फेवरेट एरिया है कि date on which supplier receive such addition in value, जो मंथ में इंटरेस्ट मिला, जो मंथ में लेट फी मिली, जो मंथ में पेनल्टी मिली, उस मंथ में वो ऐड किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, ये हमारा यहाँ पे ओके टाइम ऑफ सप्लाई की प्रोविजन जो है हमने सेक्शन 12 और सेक्शन 13 में देखी। सेक्शन 12 और 13 में ओके पहले फॉरवर्ड चार्ज और रिवर्स चार्ज जो है वो गुड्स के लिए अलग है, सर्विस के लिए अलग है, लेकिन जो है बाकी वाउचर्स, रेसिडुअल केस और इंटरेस्ट की बात करें या 1000 वाली बात करें तो दोनों के लिए सेम प्रोविजन है।
इस बार की अमेंडमेंट आपको ध्यान रखना है कि स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम यानी कैसीनो, ऑनलाइन मनी गेमिंग, समझ लो मेरा ऑनलाइन मनी गेमिंग ऐप है और उस पर आपने अगर पहले पैसा, जैसे बहुत सी ऐप पैसा आपसे पहले लेती है, तो अगर ऑनलाइन मनी गेमिंग में पहले आपसे पैसा लिया जा रहा है तो उसका टैक्स रिसिप्ट बेसिस पे आएगा, क्यों ना इनवॉइस बाद में हो। एडवांस में मिला तो एडवांस में उसका टैक्स आएगा। लॉटरी होगी, ऑनलाइन मनी गेमिंग होगा, कैसीनो होगा, कैसीनो में पहले आपसे पैसा लेके फिर आपको कूपन देते हैं, तो जैसे ही एडवांस में पैसा आ गया उसके ऊपर जीएसटी आ जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जहां आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वो हमने देखा। अब देखेंगे एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस, एक कॉन्सेप्ट है एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस वाला। एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस मतलब एंटरप्राइजेस जो रिलेटेड है, एसोसिएटेड है, as per section 92 A of income tax act, example holding subsidiary and etcetera. Associated enterprises का टीओएस कैसे फिक्स होगा? जैसे अगर एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस जहां सप्लायर सप्लायर आउटसाइड इंडिया है, सप्लायर आउटसाइड इंडिया है और रिसिपिएंट इंडिया में है और सर्विस बाहर से इंडिया आ रही है, यानी सर्विस इंपोर्ट सर्विस है, ओके, इंपोर्ट सर्विस है और दोनों एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस है, तो मैंने क्या पढ़ाया था, अगर इंपोर्ट सर्विस होगा तो रिवर चार्ज लगता है और आरसीएम में टैक्स पे करना पड़ता है। ओके, यहाँ पे गवर्नमेंट को जीएसटीएन पोर्टल पे आरसीएम में टैक्स देना पड़ता है। अब आरसीएम में अगर सर्विस आती है तो मैंने क्या कहा था, मैंने ये कहा था कि आरसीएम में अगर सर्विस आती है तो आपका टीओएस कैसे आता है, तो बताओ आरसीएम में सर्विस आएगी तो आपका टीओएस कैसे आएगा? ओके, टीओएस कैसे आएगा? तो आपका टीओएस आएगा, ओके, हमने क्या देखा था, date of payment, date of payment और दूसरा sixty one day, sixty one day from supplier invoice, supplier का जो इनवॉइस होगा वहां से सिक्सटी वन डे। तो डेट ऑफ पेमेंट में दो डेट, कौन सी दो डेट, बुक एंट्री है डेबिट टू बैंक। लेकिन दोस्तों जहां तक देखा जाए तो बुक एंट्री यहाँ पे, लेकिन अगर एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस से इंपोर्ट होता है तो यहाँ 61 डेज वाला क्राइटेरिया अप्लीकेबल नहीं होगा। एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस से देखा जाए तो 61 डेज वाला क्राइटेरिया अप्लीकेबल नहीं होगा। वो कहते हैं कि अगर एसोसिएटेड एंटरप्राइजेस होगी and supplier of service is located outside India, the time of supply shall be date of entry in the books of account or date of payment whichever is earlier. तो फिर वो केस में जो सर्विस हमने इंपोर्ट की, ओके, उसकी एंट्री कब की, तो entry in the books of account, in the books of account मतलब जो सर्विस हमने इंपोर्ट की उसकी एंट्री कब की या date of payment whichever is earlier वो अप्लीकेबल होगा। The criteria of 61 days is not applicable. यहां लिख सकते हो the criteria of 61st day day is not applicable, आपको वो अप्लीकेबल नहीं होगा। ओके, तो चलिए ये प्रोविजंस हमने यहाँ पे सेक्शन 12 और सेक्शन 13 की ओके स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोविजंस हमने देखी है। ओके।
चलिए दोस्तों, तो ये आपने देखा सेक्शन 12 और 13 जो हमने कंप्लीट किया टाइम ऑफ सप्लाई का। अब थोड़ा डिस्कशन एडवांस लेवल पे लेके जाते हैं और section 14 change in rate of tax के केस में यहाँ पे टीओएस कैसे फिक्स होगा। ओके, और दूसरी बात यहाँ पे change in rate of tax के केस में टीओएस कैसे फिक्स होगा। और सेकंड केस में मैं आपको ये कह दूं कि, अ, कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विस के केस में टीओएस कैसे फिक्स करना चाहिए, थोड़ा एडवांस लेवल पे डिस्कशन करते हैं। जो मेरी एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग जो है एडवांस लेवल बहुत अच्छे से मैंने उसको यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, वो अब इसके बाद में हम ओके या उसमें मैं एक्सप्लेन करूँगा। हाँ, एक बात समझ लो कि नोटिफिकेशन 66/2017 ये सेक्शन 14 को भी एप्लीकेबल है, मतलब change in rate of tax को भी एप्लीकेबल है। यानी in case of supply of goods, मैं पहले ही बता दूं आपको आगे की डिस्कशन के पहले, in case of supply of goods क्यों ना सेक्शन 14 हो। अगर आप सेक्शन 14 में change in rate of tax fix कर रहे हो तो वो इनवॉइस और लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस के बेस पे ही फिक्स होगा, वो रिसिप्ट बेसिस पे फिक्स नहीं होगा। यानी 14 में भी आपका जो रेट है उस दिन का ही लिया जाएगा, जो इनवॉइस का डेट है या लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस लिया जाएगा। लेकिन अभी जैसे मैंने आपको बताया कि स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम, ये, ये ऐसा गुड्स आ चुका है जिसका, अ, यहाँ पे टीओएस रिसिप्ट बेसिस पे फिक्स होगा, मतलब invoice, last date of invoice और रिसिप्ट which ever is earlier, क्योंकि इसको नोटिफिकेशन 66/2017 एप्लीकेबल नहीं है। तो ऐसे केस में समझ लो ऑनलाइन मनी गेमिंग है, पैसा पहले आ रहा है, कैसीनो पैसा पहले आ रहा है, तो invoice, last date of invoice और रिसिप्ट विच इज अर्लियर, उसके बेस पर स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम का टीओएस फिक्स होगा। तो फिर अगर स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम के केस में सेक्शन 14 लग रहा है तो फिर सेक्शन 14 तो बेटा फिर जैसा है वैसा ही लगेगा। मतलब अगर आपका ओके सप्लाई पहले है तो इनवॉइस और रिसिप्ट विच इज लेटर, और सप्लाई बाद, सॉरी विच इज अर्लियर और सप्लाई बाद में है तो फिर इनवॉइस और रिसिप्ट विच इज लेटर, और दोनों पहले तो विच इज अर्लियर, जो प्रिंसिपल हम आगे देखने वाला है। ओके, तो यहाँ पे नॉर्मल गुड्स के लिए सेक्शन 14 दो ही इस पे चलता है, इनवॉइस और last date of invoice, receipt basis पे नहीं चलेगा। लेकिन स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम के लिए जैसा अभी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं तो उसके लिए गुड्स की अगर बात करें तो वो स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम पे नॉर्मल जैसी प्रोविजन वैसी चलेगी। दूसरा सर्विस के लिए तो बेटा जो, जो अब मैं सेक्शन 14 आपको पढ़ाने वाला हूँ वो 14 जो है नॉर्मली जैसे ओके आप टीओएस फिक्स करोगे उस तरह से ही, जैसे मैं अभी पढ़ाऊंगा उस तरह से ही फिक्स होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अब एडवांस लेवल का डिस्कशन सेक्शन 14 और continuous supply of goods and continuous supply of services. चलो समझाओ तो जो बोलिए यस सर। चलिए तो ये हमने सेक्शन 12 और 13 कंप्लीट कर लिया है। ओके, और आपको ये पूरा अच्छे से रिवाइज हो गया तो आपको क्या करना है आपको पता है। चलिए अब आते हैं section 14। Section 14 change in rate of tax बहुत ही इजी है। Change in rate of tax बहुत ईजी है। सिचुएशन को पहले दो पार्ट में डिवाइड कर दो कि आपने सप्लाई चेंज इन रेट के पहले किया है या सप्लाई चेंज इन रेट के बाद किया है। अगर सप्लाई आपने चेंज इन रेट के पहले किया हो, सप्लाई आपने चेंज इन रेट के पहले किया हो तो वो सिचुएशन में यहाँ पे टीओएस कैसे फिक्स किया जाएगा। ओके, तो देखो यहाँ पे आ, इसमें तीन क्लॉजेस है, वन, टू और थ्री। अब फर्स्ट क्लॉज में सप्लाई तो पहले चेंज इन रेट, यानी पहले रेट ट्वेल्व परसेंट था, बाद में एटीन परसेंट हुआ, तो सप्लाई तो पहले ही है, लेकिन इनवॉइस और रिसिप्ट बाद में है। तो अगर सप्लाई पहले है और इनवॉइस और रिसिप्ट बाद में है तो विच एवर इज अर्लियर उस पर आपका टीओएस फिक्स किया जाएगा, ठीक है। और आपको एक बात बता दूं, सेक्शन 14 having overriding effect over other section 12 और थ्री, ट्वेल्व और थर्टीन, मतलब क्या? मतलब ये हुआ कि अगर आपकी केस सेक्शन 14 में आती है तो आपको टीओएस सेक्शन 14 से ही फिक्स करना है और जो भी अप्लीकेबल रेट है वो रेट यहाँ से लेना है, ठीक है। अब आप कब कहेंगे कि सेक्शन 14 का केस है, तो सेक्शन 14 का केस हम कब कहेंगे? जब आपके तीनों में से कोई एक इवेंट स्कैटर्ड हो गया। अब तीन कौन से इवेंट है? सप्लाई, इनवॉइस और रिसिप्ट। कम ऑन, क्या? सप्लाई, इनवॉइस और रिसिप्ट, इन तीनों में से अगर आप ये पूरे डायग्राम देखते हो तो कहीं ना कहीं एक इवेंट स्कैटर्ड हो रहा है। ओके, स्कैटर्ड हो रहा है मतलब चेंज इन रेट के पहले है या चेंज इन रेट के बाद है। ओके, कभी एक उधर है तो दो इधर है, कभी दो उधर है तो एक इधर है, तो ऐसे केस में वो case change in rate of tax का कहा जाएगा। लेकिन अगर तीनों पहले है या तीनों बाद में है तो वो सिचुएशन में आपको जो टीओएस फिक्स करना है वो टीओएस यहाँ पे सेक्शन 12 और 13 के हिसाब से फिक्स करना है। जब स्कैटर्ड होता है तो ही वो चेंज इन रेट का आ, केस कहा जाएगा। और चेंज इन रेट का अगर केस कहा जाए तो ये जो प्रिंसिपल्स दिए है उस प्रिंसिपल के हिसाब से आपको टीओएस फिक्स करना पड़ेगा। तो पहला केस की सप्लाई पहले है और इनवॉइस रिसिप्ट दोनों बाद में है, तो विच एवर इज अर्लियर। अब विच एवर इज अर्लियर में इनवॉइस पहले होगा तो इनवॉइस और रिसिप्ट पहले होगा तो रिसिप्ट। नाउ क्लॉज टू कहता है कि अगर सप्लाई और इनवॉइस पहले है और रिसिप्ट बाद में है, पर नो डाउट, सॉरी, हाँ ओके, पर यहां पे सप्लाई पहले ही है पर इनवॉइस भी पहले है, तो वो वो सिचुएशन में इनवॉइस चेंज इन रेट के पहले, फिर इनवॉइस यहाँ हो, यहाँ हो या यहाँ हो, पर चेंज इन रेट के पहले, तो अगेन आपको टीओएस जो फिक्स करना है वो इनवॉइस और रिसिप्ट पे करना है, सप्लाई पे नहीं। सिर्फ सप्लाई ये देखना है कि पहले या बाद में है, तो वो केस में इनवॉइस पे टीओएस फिक्स होगा। अगर सप्लाई और रिसिप्ट पहले है, ओके, सप्लाई और रिसिप्ट पहले और इनवॉइस बाद में है, तो आपको रिसिप्ट बेसिस पे टीओएस फिक्स करना है। इन शॉर्ट अगर वो सिचुएशन क्लॉज ए का है, एक कैसे याद रखना, अगर सिचुएशन 14 ए का है मतलब सप्लाई चेंज इन रेट के पहले होगा तो एक लाइन में खत्म कर दो, और वो एक लाइन में क्या खत्म कर दो तो आपका टीओएस इनवॉइस और रिसिप्ट विच इज अर्लियर पे आ जाएगा और उस दिन का जो भी जीएसटी रेट है वो लेना पड़ेगा। ओके, जीएसटी रेट है वो लेना पड़ेगा। अगर आपका सप्लाई बाद में, ध्यान सुनना, यानी चेंज इन रेट के बाद सप्लाई है पर इवेंट स्कैटर्ड है, तो अगर आपका सप्लाई बाद में है तो अगर यहां देखते हो तो यहां विच एवर इज लेटर वाला कंसेप्ट लगाना पड़ेगा। मतलब सप्लाई बाद में है, इनवॉइस पहले है, रिसिप्ट बाद में है, तो यहाँ प्रॉब्लम भी अगर एग्जाम में आया तो आपने ड्रॉ भी कर लेना, तो रिसिप्ट बेसिस पे। अगर रिसिप्ट पहले इनवॉइस बाद में तो इनवॉइस, यानी विच एवर इज लेटर। लेकिन लेकिन अगर इनवॉइस और रिसिप्ट दोनों पहले है तो फिर विच एवर इज अर्लियर। तो इसको कैसे याद रखना, इसको ऐसे याद रखना कि इनवॉइस और रिसिप्ट विच एवर इज लेटर, लेकिन अगर दोनों पहले होते हैं तो विच एवर इज अर्लियर। तो याद रखने के हिसाब से मैंने यहाँ पे आपको दिया हुआ है कैसे याद रखना, और शॉर्ट में वो भी यहाँ पे दिया हुआ है। अब एक कंसेप्ट आपको बताना चाहूंगा, और वो कंसेप्ट क्या, अगर date of entry in the books और क्रेडिटेड टू बैंक, इसके बीच में चेंज इन रेट हो जाता है, इसके बीच में चेंज इन रेट हो जाता है, मतलब बहुत सी बार क्या हो जाता है आपको बता दूं, आपने कस्टमर से चेक ले लिया, बुक एंट्री कर दी, ट्वेंटी को आपने बुक एंट्री कर दी पैसा लेके, और उसके बाद में फर्स्ट को चेंज इन रेट हो गया और बैंक में फिफ्थ को क्रेडिट हुआ, बैंक में टेंथ को क्रेडिट हुआ। तो गवर्नमेंट कहती है कि अगर यहाँ पे बुक एंट्री पहले हो गई और नेक्स्ट बैंक को क्रेडिट होने के होने के पहले बीच में अगर चेंज इन रेट हो जाता है तो आपका रिसिप्ट का डेट बुक एंट्री या bank realisation which is earlier नहीं लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ प्लानिंग होती है और मैंने रेगुलर क्लास में वो बहुत डिटेल में आपको बताया था। तो यहाँ भी सिर्फ कंसेप्ट समझ लो, अगर आपका बुक एंट्री पहले होता है, क्रेडिटेड टू बैंक बाद में होता है और बीच में चेंज इन रेट हो जाता है, और अब आगे देखो credited to bank after four working days होता है, और फोर वर्किंग डेज आपको कहां से लेना है, तो फोर वर्किंग डेज आपको from the date of change in rate of tax लेना है। मतलब एक तारीख को change in rate of tax हुआ होगा तो वहां से फोर वर्किंग डेज यानी फिफ्थ तक, फिफ्थ तक बैंक में क्रेडिट नहीं हुआ, ओके, फिफ्थ तक बैंक में क्रेडिट नहीं हुआ तो आपका date of payment received, date of payment received जो माना जाएगा वो date date of credited to bank माना जाएगा। मतलब गवर्नमेंट ये कह रही है कि बुक एंट्री के बाद अगर चेंज इन रेट होता है तो चेंज इन रेट के चार दिन के अंदर बैंक में रियलाइज होना चाहिए। अगर लेट कर दिया तो फिर हम बुक एंट्री के बेसिस पे नहीं मानेंगे, हम जिस दिन बैंक में क्रेडिट हुआ तब मानेंगे। देखो एक बार फिर से, एक बार फिर से ये पॉइंट ध्यान से समझ लो। अगर नॉर्मली हम डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड कब मानते हैं, डेट ऑफ पेमेंट रिसीव्ड हम तब मानते हैं जब बुक एंट्री या bank realisation which is earlier. Normally तो ऐसा ही लेंगे। इसमें भी अब थोड़ा अलग अप्रोच समझाता हूं। इसमें भी गवर्नमेंट क्या कहती है, बुक एंट्री और बैंक रियलाइजेशन के बीच में अगर change in rate of tax होता है और अगर आप चार दिन from the change in rate of tax में ओके बैंक में रियलाइज कर लेते हो तो हम अभी भी बुक एंट्री और bank realisation which is earlier यानी टीओएस बुक एंट्री पे करेंगे। लेकिन अगर आपने चार दिन से ज्यादा लेट कर दिया, आई रिपीट, चार दिन से ज्यादा लेट कर दिया फॉर रियलाइजेशन इन बैंक, तो फिर हम even though earlier book entry हुआ होगा पर बुक एंट्री पे टीओएस नहीं मानेंगे, जिस दिन बैंक में रियलाइज हुआ उसी दिन आपका टीओएस माना जाएगा। आई होप यू अंडरस्टूड बेटा। अगर समझा होगा, मजा आया होगा, तो मुझे कैसे पता चलेगा समझा होगा, तो आपको एक काम करना है, यस <laughs> और जिन्होंने लाइक कर दिया है वो थम बताए, ठीक है। हाँ नहीं बेटा, रियल एस्टेट के टीओएस वगैरह आपको नहीं यहाँ पे लर्न करना है, रियल एस्टेट का कोई भी पार्ट आपको नहीं पढ़ना है। चलिए अब उसके बाद में कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस, ये कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझ लेते हैं। कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स मतलब क्या, तो यहाँ पे मेन पॉइंट क्या है, आप गुड्स का सप्लाई कर रहे हो जिसमें कंटिन्यूअस है, रिकरेंट बेसिस पे है, अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट है, अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट है। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कंटिन्यूअस और रिकरेंट बेसिस पे सप्लाई कर रहे हो, कॉन्ट्रैक्ट में सप्लाई कर रहे हो। आप हो सकता है wire, cable, pipelines, other conduit या फिर नॉर्मल भी सप्लाई, वेदर और नॉट, मतलब ये मीडिया यूज कर रहे हो या फिर अदर मोड से सप्लाई कर रहे हो। फॉर विच, ये लास्ट पॉइंट इंपॉर्टेंट है, for which supplier invoice to recipient on regular और पीरियोडिकल बेसिस पर। ये बहुत क्लियरली कहा है कि कंटिन्यूअस सप्लाई तभी कहा जाएगा जब इनवॉइसेस पीरियोडिकली दिए जा रहे हैं। आपके सप्लाई के जैसे गैस सप्लाई किया जा रहा है तो मंथली बेसिस पे, फोर्टनाइट बेसिस पे, न्यूज़पेपर सप्लाई हो रहा है, भाई दूध वाला मिल्क सप्लाई कर रहा है, तो वो इनवॉइस पीरियोडिकल बेसिस पे दे रहा है, हर रिमोल पे नहीं दे रहा है, तो वो सिचुएशन में उसे कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स कहा जाएगा। ख्याल रहे, चार पॉइंट बहुत जरूरी है। कॉन्ट्रैक्ट कंटिन्यूअस रिकरेंट बेसिस पे, अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट है, ये मोड यूज किए जा रहे हैं, और मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सप्लायर की इनवॉइस मैकेनिज्म जो है वो रिमोल पे नहीं है, वो पीरियोडिकल है। ओके, तो वो केस में कंटिन्यूअस सप्लाई सर गुड्स बोला जाएगा। And includes any supply of goods notified by the government. अगर गवर्नमेंट कोई यहाँ सप्लाई नोटिफाई करता है as a continuous supply of goods तो वो होगा। अभी फिलहाल कोई गवर्नमेंट ने नोटिफाई नहीं किया। कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस कब कही जाएगी? ओके, वो भी कंटिन्यूअस और रिकरेंट बेसिस पे दी जा रही है, अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट है, स्पेसिफिक उसका कॉन्ट्रैक्ट है, और पीरियड एक्सीडिंग थ्री मंथ्स है with periodical payment obligation. Okay, ख्याल रहे यहाँ पे स्पेसिफिकली कहा है कि सर्विस को कंटिन्यूअस सप्लाई तभी बोला जाएगा जब उसका पीरियड मोर देन थ्री मंथ है, एक्सीडिंग थ्री मंथ्स। एक बार बोलो, बोलो मेरे साथ, एक्सीडिंग थ्री मंथ्स है तो वो कंटिन्यूअस सप्लाई सर्विस बोली जाएगी। तो दोनों में क्या डिफरेंस है बेटा? दोनों में ये डिफरेंस है कि कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स में पीरियड नहीं है, पांच दिन का कॉन्ट्रैक्ट भी कंटिन्यूअस हो सकता है, दस दिन का कॉन्ट्रैक्ट भी कंटिन्यूअस हो सकता है, प्रोवाइडेड दैट इनवॉइस पीरियोडिकल दिए जा रहे हैं। लेकिन सर्विस में कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस तभी हो सकती है ओके जब यहाँ पे पीरियड मोर देन थ्री मंथ्स है। अगर कॉन्ट्रैक्ट पीरियड, ख्याल रहे सर्विस पीरियड नहीं, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड। कभी क्या हो जाता है कॉन्ट्रैक्ट पीरियड यहाँ पे दो महीने का ही है, सर्विस चार महीने चलेगी, सर्विस दस महीने जाए ना, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड आपका कितना है उसके बेस पे कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विसेज है। तो यहाँ पे पीरियड एक्सीडिंग थ्री मंथ्स होगा तो ही वो सिचुएशन में कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस कही जाएगी।
Okay, continuous supply of service कही जाएगी। <laughs> बेटा ये रिवीजन है। ओके, तो आपका एक सवाल आ सकता है कि ये रिवीजन है। आ, हाँ, हम आखिरी में बात करेंगे। चलिए, तो जहां तक देखा जाए तो next includes any service notified by the government. अब कंटिन्यूअस सप्लाई सर्विस में उन्होंने स्पेसिफिकली और कहा है विथ पीरियोडिकल पेमेंट ऑब्लिगेशन, मतलब जो रिसिपिएंट, ये भी पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, कंटिन्यूअस तभी बोला जाएगा जब रिसिपिएंट पीरियोडिकली पे कर रहा है तो उसे कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस कहा जाएगा। जैसे कोई गैस पाइपलाइन से सप्लाई किया जा रहा है या पेट्रोल सप्लाई किया जा रहा है, कंटिन्यूअस सप्लाई किया जा रहा है सर्विसेज, एक कॉन्ट्रैक्टर है और कॉन्ट्रैक्टर यहाँ पे कोई कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट है और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। चलिए, ये तो हमने डेफिनेशन देखा कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स का और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विसेज का। ओके, इनके इनवॉइस मैकेनिज्म और टीओएस देखेंगे, इसके इनवॉइस मैकेनिज्म और टीओएस देखेंगे। पहले इनके इनवॉइस मैकेनिज्म देखेंगे और उसके बाद में टीओएस देखेंगे। तो यहाँ पे कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स का इनवॉइस, यहाँ पे इनवॉइस लिख लेना, और invoice for services. So in case अगर आपने गुड्स सप्लाई किया होगा तो देखो, अब एक समझ लो दूध वाला है, ओके, रोज वो दूध दे रहा है, पर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स है और कंटिन्यूअस सप्लाई, और बिजनेस का नेचर ऐसे कि वो पीरियोडिकली इनवॉइस बनाता है। तो अब डेली वो इनवॉइस जब गुड्स आपके घर पे दे रहा हो तो तब हर रिमूवल पे वो इनवॉइस बनाना प्रैक्टिकली उसके लिए पॉसिबल नहीं है। आप वो गैस सप्लाई कर रहा है, पेट्रोल सप्लाई कर रहा है, तो उसके रिमूवल पे इनवॉइस देना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल प्रोविजन क्या कहती है, नॉर्मल प्रोविजन ये कहती है कि अगर आप गुड्स सप्लाई कर रहे हो तो वो सिचुएशन में आपको जो है रिमूवल पे इनवॉइस देना पड़ेगा। लेकिन गवर्नमेंट भी ये समझती है कि कॉन्ट्रैक्ट अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स का है तो हर रिमूवल फिक्स करना पॉसिबल नहीं है। इसलिए गवर्नमेंट क्या कहती है, गवर्नमेंट कहती है कि आपको इनवॉइस कब देना है, आपको इनवॉइस देना है, invoice shall be issued before, before भी दे सकते हो या at the time of each such statement, successive statement, यानी ये जो सक्सेसिव स्टेटमेंट आप बनाओगे और successive payment received whichever is earlier, यानी जब आप पीरियोडिकल स्टेटमेंट बनाओगे, maybe fortnightly, maybe monthly, maybe या दस दिन का, जिस दिन आप स्टेटमेंट बनाओगे, दूध वाला पूरे मंथ का एक स्टेटमेंट लेके आता है, तो स्टेटमेंट के पहले या स्टेटमेंट तक आपने इनवॉइस देना चाहिए। तो what is the last date, last date of issue of invoice in case of continuous supply of goods. तो last date of issue of invoice in case of continuous supply of goods is okay date of successive statement और successive payment which is earlier, वो लास्ट डेट मानी जाएगी। सुनो, वो लास्ट डेट मानी जाएगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में अगर आप कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस हो तो कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में गवर्नमेंट ने इनवॉइस कैसे देना चाहिए उसकी यहाँ पे तीन क्लॉजेस रखे। क्लॉज ए, अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट में due date of payment by recipient, recipient ने मुझे पैसा कब देना चाहिए वो कॉन्ट्रैक्ट में असर्टेनेबल है। समझ लो मैंने रेंट एग्रीमेंट किया 11 महीने का आपके साथ, तो 11 महीने का अगर मैंने रेंट एग्रीमेंट किया है तो वो सिचुएशन में मेरा कॉन्ट्रैक्ट 3 महीने से ज्यादा है, तो वो केस में वो कंटिन्यूअस सप्लाई सर्विस बोला जाएगा, या एएम से लिया है और मैंने मेरे कॉन्ट्रैक्ट में क्लियर डेट लिखी है कि मंथ एंड होने के बाद 10 तारीख को ड्यू डेट असर्टेनेबल, 10 तारीख को रिसिपिएंट मुझे रेंट दे देगा। ओके, अगर ऐसी डेट क्लियरली अवेलेबल है, due date of payment is ascertainable, ascertainable है, तो आपका इनवॉइस कब जाएगा, टीओएस तो हम बाद में देखेंगे, आपका इनवॉइस कब जाएगा, तो invoice shall be issued on और before the due date of payment, यानी जो ड्यू डेट फिक्स की गई है 10 तारीख, उसके पहले इनवॉइस देना चाहिए। तो अब मेरे साथ थोड़ा फिक्स करो, ओके, इनवॉइस आप पहले भी दे सकते हो लेकिन ड्यू डेट तक देना चाहिए। तो व्हाट ओके, तो यहाँ पे कब बोला जाएगा कि इनवॉइस विद इन टाइम है, तो invoice within time in case of continuous supply service बोला जाएगा जब इनवॉइस ड्यू डेट के पहले दे दिया गया या फिर ड्यू डेट तक दे दिया गया, तो विद इन टाइम कहा जाएगा। बी, बी सिचुएशन में अगर कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस है और due date of payment is not ascertainable, I repeat, due date of payment is not ascertainable, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे date of payment, okay, shall invoice shall be issued at a time when supplier, ये कंप्लीट नहीं आया बेटा, इसको कंप्लीट कर लेना। Invoice shall be issued before at a time when supplier of service receives the payment, receives the payment, वो पूरा नहीं आया है, वहाँ कुछ रह गया है, ठीक है, तो मैं करेक्शन करके डाल दूंगा वापस से चार्ट पर, ठीक है, इतना तो आप करेक्ट कर, कर सकते हो। ओके, करेक्टेड होगा आपकी इसमें तो अच्छी बात है। तो वो जो पेमेंट जिस दिन रिसीव होगा, बहुत सी बार समझ लो मेरा यहाँ पे सर्विस है, ट्रेनिंग कोचिंग 8 महीने का कॉन्ट्रैक्ट है, 3 महीने से ज़्यादा है, पर मैंने कहा कि मैंने स्टूडेंट को कहा आपको 3 इंस्टॉलमेंट दिन में देना पड़ेगा, यानी recipient is liable to pay periodically, 3 instalment में देना पड़ेगा, पर मैंने ड्यू डेट असर्टन नहीं की है, सिर्फ बताया कि 3 इंस्टॉलमेंट में देना पड़ेगा। तो वो केस में मैंने इनवॉइस ऑन और बिफोर, जिस दिन पहली इंस्टॉलमेंट जब भी आएगी, पेमेंट रिसीव्ड, सेकंड इंस्टॉलमेंट जब भी आएगी, थर्ड इंस्टॉलमेंट जब भी आएगी, उसके पहले या उस दिन तक मैंने इनवॉइस देना चाहिए। तो कब बोला जाएगा कि invoice issued within time in under clause B, invoice issued within time under clause B तब बोला जाएगा जब आपने पेमेंट जिस दिन रिसीव हुआ उसके पहले या उस दिन तक आपको या आपने इनवॉइस दे दिया गया। और next, where payment is linked to completion of event. अब कभी-कभी क्या होता है, कंटिन्यूअस सप्लाई में इवेंट फिक्स किए जाते हैं, जैसे एक कंस्ट्रक्शन सर्विस है तो ये कॉन्ट्रैक्टर ने इवेंट फिक्स किए, मतलब क्या, मुझे प्लिंथ पे 30% पैसा लगेगा, फर्स्ट फ्लोर पे मुझे और 20 लगेगा, सेकंड फ्लोर पे और 20 लगेगा, तो उसने इवेंट पे ओके, सप्लायर ये है, बिल्डर रिसिपिएंट है, उसने इवेंट पे फिक्स किए कॉन्ट्रैक्टर सर्विस का पैसा। तो अगर आपने इवेंट लिंक बेस होगा आपका कॉन्ट्रैक्ट, तो जिस दिन आपका इवेंट कंप्लीट होगा दोस्तों, सुनिए सुनिए सुनिए, जिस दिन आपका इवेंट कंप्लीट होगा उस दिन या उसके पहले तक आपने इनवॉइस दे देने चाहिए। तो क्लॉज सी में कब कहा जाएगा कि invoice within time? Okay, invoice within time बोला जाएगा जब आ, to the extent of that event, जिस दिन इवेंट कंप्लीट हुआ उस दिन या उसके पहले जो है यहाँ पे इनवॉइस दे दिया गया। अगर इवेंट कंप्लीट हुआ उसके उस दिन या उसके पहले नहीं दिया गया और उसके बाद दिया गया तो नॉट विद इन टाइम कहा जाएगा। ये तो था बेटा कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स और कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस। एक और इवेंट है वह है goods, goods sent on approval और रिटर्न बेसिस, मतलब आपने सेल किया ऑन अप्रोल और रिटर्न बेसिस। बहुत सी बार जब आप आ, भेजते हो, अब आपने रिमूव करते वक्त सप्लाई नहीं है, रिमूव करते वक्त सप्लाई नहीं है। अब देखो जब रिमूव हो रहा है तो हम इनवॉइस नहीं बना सकते, क्योंकि नॉर्मल केस के हिसाब से जब आप रिमूवल फॉर सप्लाई करोगे, I repeat removal for supply करोगे तभी इनवॉइस, और मैं अप्रोल और रिटर्न बेसिस पे भेज रहा हूं, अगर मैं अप्रोल और रिटर्न बेसिस पे भेज रहा हूं तो रिमूव करते वक्त रूल 55 की चालान बनेगी। हमने इससे रिलेटेड कुछ क्लैरिफिकेशन भी देखे थे, ज्वेलरी का देखा था, ज्वेल आर्टिस्ट का देखा था, जो हम आगे बाद में देखेंगे। तो अब यहां पे सुनिएगा, goods sent on approval basis पे इनवॉइस कब बनाना चाहिए। अब लॉ ये कहता है कि बिफोर और at the time of supply. अब बिफोर और at the time of supply मतलब क्या? मतलब जब एक्सेप्टेंस मिल जाएगा, यहां लिख दो आप एक्सेप्टेंस, या जब सप्लाई फ्रुक्टिफाई होगा। ओके, यानी आपने गुड्स भेजा तो रिमूवल पर इनवॉइस नहीं बनेगा, भेजने के बाद जब कस्टमर उसका एक्सेप्टेंस दे दे देगा, फ्रुक्टिफाई करेगा, उस दिन या उसके पहले आप इनवॉइस दे सकते हो, उस, उस दिन या उसके पहले आप इनवॉइस दे सकते हो। लेकिन अगर छह महीने तक एक्सेप्टेंस नहीं आया तो six months from the date of removal, यानी जिस दिन रिमूव किया वहां से सिक्स मंथ जब कंप्लीट हो जाएंगे तो वो आपका यहाँ पे इनवॉइस का डेट रहेगा, विच इज अर्लियर। तो थोड़ा यहां समझने की कोशिश करना, हमें टीओएस फिक्स करने के लिए लास्ट डेट निकालनी होती है। तो अब सिचुएशन क्या है कि अगर आपने goods send on approval return basis पे दिया होगा तो उस कॉन्टेक्स्ट में what is the last date of issue of invoice. तो यहां दो लास्ट डेट आती है, सुनो कम ऑन, यहां दो लास्ट डेट आ गई। अगर छह महीने के अंदर एक्सेप्टेंस आ गया, what is the last date? Last date is date of acceptance, क्योंकि उसके पहले भी आप इनवॉइस दे सकते हो। तो last date of invoice, last date of acceptance. और यहां दो लास्ट डेट आएगी। हाँ। और अगर छह महीने में एक्सेप्टेंस नहीं आया, ध्यान सुनिएगा, छह महीने में एक्सेप्टेंस नहीं आया तो जिस दिन सिक्स मंथ कंप्लीट हो गए वो आपकी लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस मानी जाएगी। समझा होगा तो आपको क्या करना है आपको पता है। जिन्होंने लाइक कर दिया है ओके, नहीं किया तो अभी अभी करो, एक्सप्रेस करो अपने आप को, और जिन्होंने कर दिया है वो थम करें। ओके, तो यहाँ पे इस तरह से हमने क-, सारा कंसेप्ट देख लिया है। एक पेज में पूरा टीओएस हो गया है, जस्ट इमेजिन, एक पेज में पूरा टीओएस हो गया है। बस आप क्वेश्चन कर लो, देखो फटाफट हो जाएगा। चलिए अब ये टेबल मैं आपको समझा देता हूँ। ये टेबल क्या कहता है, इस टेबल को मैंने इस तरह से अरेंज किया है, यानी अगर आप इसको केयरफुली देखें तो सारे टीओएस जो है मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से अरेंज करके दिए हैं। Supply of goods, supply of services. Supply of goods के पूरे इंडिया में तीन टाइप के कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं। एक नॉर्मल, भाई रिमूव हो गया, इनवॉइस दे दिया, नॉर्मल। एक कंटिन्यूअस जो हमारे डेफिनेशन के हिसाब से, और goods sent on approval basis. ये तीन टाइप के कॉन्ट्रैक्ट। इसके अलावा बिजनेस में कोई दूसरा सप्लाई ऑफ गुड्स नहीं है। नेक्स्ट बेटा, अगर सप्लाई ऑफ सर्विस है तो सप्लाई ऑफ सर्विस में दो ही होगा, नॉर्मल जो थर्टी फोर्टी फाइव डेज में इनवॉइस देना है, या फिर कंटिन्यूअस सप्लाई, या फिर कंटिन्यूअस सप्लाई। ठीक है, बस ये सारी सिचुएशन में टीओएस कैसे फिक्स हो गए, क्योंकि अभी तक तो हमने इनवॉइसिंग देखा, नॉर्मल टीओएस भी देखा, पर अब सारे सिचुएशन में टीओएस कैसे फिक्स हो गए ये देख लेते हैं। अगर ये हो गया तो हो गया आपका। तो अब देखिए, अगर इनवॉइस मैकेनिज्म कुछ भी हो, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इनवॉइस मैकेनिज्म कुछ भी हो, वो रिमूवल पे हो गुड्स का, या फिर वो सक्सेसिव स्टेटमेंट या सक्सेसिव पेमेंट पे हो, या फिर वो डेट ऑफ एक्सेप्टेंस या सिक्स मंथ हो, इनवॉइस जो भी हो, हाँ, इन, मतलब मेरा ये कहना है कि इनवॉइस मैकेनिज्म तीनों केसेस में अलग-अलग हो सकता है, पर जब भी आपको टीओएस फिक्स करना है, केस कोई भी हो, टीओएस ये दो ही लॉजिक पे फिक्स होगा। कम ऑन, केस कोई भी हो, नॉर्मल हो, कंटिन्यूअस हो, goods sent on approval basis पे हो, टीओएस ये दो ही लॉजिक पे फिक्स होगा। Date of issue of invoice in the context of normal case, in the context of continuous supply of goods, in the context of goods sent on approval और रिटर्न बेसिस। और अगर सर्विस होगा, ध्यान से सुनिएगा, सर्विस होगा तो टीओएस तो ये तीन प्रिंसिपल पे ही आएगा, ए बी सी, तीन प्रिंसिपल पे या रिवर्स चार्ज के प्रिंसिपल पे। ये, ये टीओएस के लिए ये प्रिंसिपल अप्लाई करने पड़ेंगे इन नॉर्मल केस या in continuous supply of services. हाँ, सर्विस में goods sent, service sent on approval return basis नहीं होता है, ठीक है, तो वो कंसेप्ट नहीं होता है, बस इतना ख्याल रखना। तो भाई सप्लाई ऑफ गुड्स में आपको ऑलवेज दो ही कंसेप्ट फिक्स करना है, date of issue of invoice या last date of issue of invoice. हाँ, अब ये प्रिंसिपल को लेकर मैं ये प्रिंसिपल नॉर्मल केस में आप कैसे अप्लाई होते, ये प्रिंसिपल कंटिन्यूअस सप्लाई के केस में कैसे अप्लाई होते हैं, और ये principle goods sent on approval और रिटर्न बेसिस पे कैसे अप्लाई होते हैं। बस सिंपल है, प्रिंसिपल वही लगाना है। तो चलिए थोड़ा मेरे साथ यहाँ पे देखिएगा, date of issue of normal case है, मतलब नॉर्मल यानी रिमूवल पे, तो वो तो सिंपल है। अगर आपने इनवॉइस बिफोर दिया होगा या at the time of removal दिया होगा तो आपका टीओएस इनवॉइस पे आएगा। अगर आपने इनवॉइस बिफोर नहीं दिया है, not issued, not issued on और बिफोर रिमूवल और डिलीवरी, तो फिर लास्ट डेट लेना पड़ेगा, तो आपका TOS last date of invoice आएगा। डन। चलिए अब वही प्रिंसिपल को कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं। अब कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स के कॉन्टेक्स्ट में हमने लास्ट डेट निकाली थी। अगर सक्सेसिव स्टेटमेंट या सक्सेसिव पेमेंट उसके पहले या उस दिन तक आपने इनवॉइस दे दिया है तो आपका TOS date of issue of invoice ही रहेगा। हाँ, क्योंकि आपको TOS always date of issue of invoice चलना है, date of issue of invoice. तो आप TOS date of issue of invoice कब लोगे? कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ गुड्स के केस में, अगर सक्सेसिव स्टेटमेंट या पेमेंट रिसीव्ड के पहले इनवॉइस जा चुका है या उस दिन तक जा चुका है। लेकिन अगर सक्सेसिव स्टेटमेंट या payment received whichever is earlier उस दिन या उस दिन के पहले इनवॉइस नहीं दिया होगा तो फिर आपको लास्ट डेट लेनी है और लास्ट डेट ऑफ इनवॉइस आएगा okay date of successive statement और date of payment received. I hope आपको ये समझा होगा। बेटा मुझे ये बताइए, मैं दो एक मिनट के लिए रुकूँगा, ओके, और यहां तक समझा क्या मुझे बताइए, यस और नो, जो भी मुझसे कनेक्टेड है प्लीज आंसर देने की तकल्लुफ उठाइए, ठीक है? ये समझा होगा तो बताइए बेटा। चलिए, ये तो हमने देखा कंटिन्यूअस सप्लाई के केस में। अब goods sent on approval और रिटर्न बेसिस, यहां पे दो लास्ट डेट आएगी, ये समझ लेना। इसलिए कॉन्ट्रैक्ट को डिवाइड कर दो लास्ट डेट आएगी, मैंने अभी आपको पढ़ाया था। इसलिए यहां पे देखो, if acceptance is given before six months and invoice issued on और before acceptance, if acceptance is not given, अब देखो, हाँ थोड़ा ये कंसेप्ट को समझ लो, ये थोड़ा कंसेप्ट को समझ लेना। अगर आपको छह महीने के अंदर एक्सेप्टेंस आ गया हो, छह महीने के अंदर एक्सेप्टेंस आ गया हो, और आपने इनवॉइस, आपने इनवॉइस ऑन और बिफोर एक्सेप्टेंस, यानी कस्टमर ने जिस दिन एक्सेप्ट किया उस दिन इनवॉइस आपने विद इन टाइम दे दिया, उस दिन आपने इनवॉइस दे दिया या उसके पहले दिया हो, एक सिचुएशन है। दूसरा, एक्सेप्टेंस छह महीने में नहीं आया, छह महीने में नहीं आया और आपने इनवॉइस छह महीने के पहले खुद होके दे दिया हो, यानी जिस दिन छह महीने कंप्लीट हुए या उसके पहले खुद होके दे दिया, यानी आपको दोनों सिचुएशन देखनी पड़ेगी। एक्सेप्टेंस आ गया तो एक्सेप्टेंस के पहले या वो दिन, नहीं आया तो छह महीना या उसके पहले। अगर ये दो सिचुएशन में, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो सिचुएशन में अगर आपने तो इनवॉइस आपने विद इन टाइम दे दिया, अगर विद इन टाइम दे दिया मतलब आपने इनवॉइस एक्सेप्टेंस के पहले दिया हो या सिक्स मंथ्स के पहले दिया हो, तो आपका two years date of issue of invoice होगा, date of issue of invoice होगा। स्टूडेंट का कंफ्यूजन क्या होता है, स्टूडेंट ये सोचते हैं कि एक्सेप्टेंस नहीं आया तो फिर हम जिस दिन सिक्स मंथ्स कंप्लीट हो गए वो डेट, नहीं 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 नहीं, एक्सेप्टेंस नहीं भी आया होगा तो भी आपने छह महीने के पहले इनवॉइस दे दिया भाई, अगर छह महीने के पहले इनवॉइस दे दिया तो वो सिचुएशन में date of issue of invoice ही लिया जाएगा। लेकिन अगर आपने इनवॉइस एक्सेप्टेंस आने के बाद दिया, यानी एक्सेप्टेंस आया और एक्सेप्टेंस आने के बाद दिया, यानी एक्सेप्टेंस या एक्सेप्टेंस के पहले नहीं बाद में दिया, तो फिर लास्ट डेट क्या होगी, डेट ऑफ एक्सेप्टेंस। और अगर एक्सेप्टेंस नहीं आता है और आपका इनवॉइस छह महीने में नहीं जाता है तो date on which six month expire. Okay, ये बता दो, ये समझा है नहीं समझा? मैं फिर से यहाँ पे एक मिनट रुकूंगा, मैं फिर से यहाँ पे एक मिनट रुकूंगा, बस ये समझ गया होगा तो हो गया कंसेप्ट। आपको दो सिचुएशन लेनी है, एक्सेप्टेंस आ गया तो जिस दिन एक्सेप्टेंस आया उस दिन या उसके पहले इनवॉइस दे दिया तो date of issue of invoice, या नहीं आया होगा तो छह महीने के पहले या छह महीने तक आपने इनवॉइस दे दिया तो date of acceptance of invoice. और आपकी लास्ट डेट क्या होगी, एक्सेप्टेंस आ गया और आपने इनवॉइस नहीं दिया तो last date date of acceptance, और छह महीने हो गए और आपने इनवॉइस नहीं दिया तो लास्ट डेट इज जिस दिन छह महीने एक्सपायर हो जाएंगे। ये बताइए, ये समझा नहीं समझा, यस और नो? चलिए, तो इस तरह से आपका टीओएस आएगा गुड्स के केस में। तीनों कॉन्टेक्स्ट में मैंने आपको समझा दिया है। उसके बाद में सप्लाई ऑफ सर्विसेज, ध्यान से सुनिएगा, सप्लाई ऑफ सर्विसेज, सर्विस के केस में भी आपको टीओएस जो है ए, बी और सी, तो सी तो ठीक है सबके लिए कॉमन कि आपने बुक्स में प्रोविजन कर दी, मेनली ए और बी लेता हूं यहाँ पे। Invoice issued within time, तो date of issue of invoice और रिसिप्ट which ever is earlier, और invoice not issued within time तो डेट ऑफ कंप्लीशन और प्रोविजन ऑफ सर्विस और date of receipt whichever is earlier, ये लिया जाएगा। अब थोड़ा इस कंसेप्ट को समझ लो। ये तो मैंने सॉरी नॉर्मल केस में, नॉर्मल केस में अगर आपने इनवॉइस, अगर आपने इनवॉइस थर्टी डेज या फोर्टी फाइव डेज के पहले दे दिया तो आपका टीओएस डेट ऑफ इनवॉइस और रिसिप्ट which is earlier लिया जाएगा। नेक्स्ट, अगर आपने इनवॉइस विद इन थर्टी डेज या फोर्टी फाइव डेज नहीं दिया, थर्टी डेज और फोर्टी फाइव डेज नहीं दिया तो फिर date of completion of service या प्रोविजन ऑफ सर्विस और receipt whichever is earlier, receipt की वही है बुक एंट्री और credited to bank which is earlier, वो लेना पड़ेगा। कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस के केस में कैसे देखोगे? कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ सर्विस में थोड़ा ये कॉन्सेप्ट को ऐसा समझ लो। हमने क्या देखा, कंटिन्यूअस सप्लाई सर्विस में इनवॉइस इश्यू करने के तीन तरीके हैं। अगर रिसिपिएंट ने कब पे कर देना चाहिए उसकी ड्यू डेट असर्टेनेबल है तो ड्यू डेट टीओएस आएगा और ड्यू, ड्यू डेट इनवॉइस आएगा। और हम विद इन टाइम कब बोलेंगे, जब ड्यू डेट या उसके पहले इनवॉइस दे दिया हो। अगर नॉट असर्टेनेबल है तो पेमेंट आएगा और इवेंट बेस होगा तो इवेंट लिंक आएगा। तो ऐसे केस में अब देखो यहां पे अगर ड्यू डेट असर्टेनेबल है, ध्यान से देखिएगा, ड्यू डेट असर्टेनेबल है और आपने इनवॉइस जो भी ड्यू डेट फिक्स है कॉन्ट्रैक्ट में उसके पहले या उस दिन तक दे दिया, मतलब विद इन टाइम हो। ये सिचुएशन ए में विद इन टाइम कब बोला जाएगा, सिचुएशन बी में विद इन टाइम कब बोला जाएगा? अगर ड्यू डेट असर्टेनेबल नहीं है पर पेमेंट के पहले, पेमेंट रिसीव्ड के पहले या पेमेंट तक आपने इनवॉइस दे दिया हो तो विद इन टाइम बोला जाएगा। यानी कब बोलेंगे invoice within time in the context of continuous supply of service, तो आपने पेमेंट के पहले दे दिया। या तीसरा, आपने कंप्लीशन के पहले या कंप्लीशन के डेट तक आपने इनवॉइस दे दिया तो बात खत्म। तो वो सिचुएशन में, यानी अगर आपने तीनों, तीनों में से कोई भी सिचुएशन में आप फिट होते हो और आपने विद इन टाइम दे दिया तो सिंपल फिर date of issue of invoice और रिसिप्ट व्हिचएवर इज अर्लियर। लेकिन आपने ड्यू डेट तक इनवॉइस नहीं दिया, ओके, ड्यू डेट तक इनवॉइस नहीं दिया तो फिर, फिर आपको date of completion of service और रिसिप्ट व्हिच इज अर्लियर। और यहां पे आईसीएआई का इंटरप्रिटेशन है कि date of completion due date मानी जाएगी, यानी जो कॉन्ट्रैक्ट में ड्यू डेट है वो आपकी डेट ऑफ कंप्लीशन मानी जाएगी। तो ड्यू डेट ऑफ पेमेंट और date of receipt which is earlier. तो जो पेमेंट की ड्यू डेट है कस्टमर की, यहाँ ड्यू डेट ऑफ पेमेंट मतलब लिख देना साइड में कस्टमर की क्यों कौन सी डेट फिक्स की है वो डेट ऑफ कंप्लीशन मानी जाएगी, क्योंकि हमें फिक्स तो यही प्रिंसिपल पे करना है, date of completion of service, तो वो डेट मानी जाएगी और date of receipt which is earlier. अगर पेमेंट जिस दिन मिला तब तक इनवॉइस नहीं मिला तो वो केस में date of receipt, date of receipt वो आपकी डेट ऑफ कंप्लीशन मानी जाएगी, तो वो लिया जाएगा। और इवेंट लिंक बेस होगा तो, और जिस दिन इवेंट कंप्लीट हुआ, जिस दिन इवेंट कंप्लीट हुआ उस दिन या उसके पहले इनवॉइस नहीं दिया होगा तो फिर आपका TOS date of completion of event और date of receipt which is earlier ये माना जाएगा। डन, ओके बेटा, ओके। यहाँ पे बेटा Telegram लिंक ज्वाइन करो, उसमें थोड़ा स्क्रॉल करो, सब मिल जाएगा, मैंने दिया है, आप देखते नहीं हो यार, डिस्क्रिप्शन कॉलम में Telegram लिंक दी है। ओके, जोर से बोलो, समझा या नहीं समझा सबको? जो भी स्टूडेंट कनेक्टेड है एक्सप्रेस करो अपने आप को, ठोको लाइक, और जिसने ठोक दिया है ओके यहाँ पे तो यस थम। चलिए अच्छे से समझ में आया? तो चलिए बेटा आज का रिवीजन यहीं एंड हो रहा है। देखो अब मैं आपको।